नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी के सम्मुख उपस्थित हूँ सामुद्रिक शास्त्र से एक महत्वपूर्ण विषय को लेकर। आज तक हमने ज्योतिष शास्त्र से और सामुद्रिक शास्त्र से भविष्य के बारे में बात किया है, भविष्य में प्राप्त होने वाले योगों के बारे में बात किया है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं सामुद्रिक शास्त्र से उस रेखा के बारे में जिसकी जानकारी, जिस रेखा को आप वर्तमान समय में जान सकते हैं। और वर्तमान समय में जानने का मतलब ये है कि उस रेखा का जो फल होगा, उस रेखा का जो प्रभाव होगा, वह आप वर्तमान समय में देखेंगे, भविष्य की नहीं। आज वर्तमान की बात होगी हस्तरेखा विज्ञान के द्वारा। प्रिय दर्शकों, हथेली में आज मैं भ्रातृ भगिनी रेखा के बारे में बताने जा रहा हूं। भ्रातृ भगिनी रेखा का मतलब हुआ भाई बहन की रेखा। हमारे हथेली में भाई बहन की रेखा कौन सी होती है, किस रेखा को देखकर हम भाई बहन की संख्या ज्ञात करते हैं, उस रेखा को समझेंगे, उसके बारे में समझेंगे और उन रेखाओं में से कौन सी रेखा भाई द्योतक है और कौन सी रेखा बहन द्योतक है, यानी किस रेखा से हम यह ज्ञात करेंगे कि ये भाई की संख्या वाली रेखा है और कौन सी रेखा बहन की संख्या को बताएगी। और जिनके भाई बहन ही नहीं होते हैं उनकी हथेली में यह रेखा नहीं होती है। और रेखा के संख्या से आप ज्ञात कर सकते हैं कि कितने भाई बहन हैं, और आपके जितने भाई बहन हो उतनी रेखा आपको हथेली में स्पष्ट दिखाई पड़ेगी। आज आप इस विषय को देखकर अपनी हथेली में इस रेखा को अवश्य देखिए। प्रिय दर्शकों, आपको सबसे पहले ध्यान रखना है, यदि आप पुरुष हैं तो इस जानकारी को आप अपने दाहिने हाथ में देखिएगा, यानी दाएं हाथ की हथेली में, और यदि आप महिला हैं तो इस जानकारी को आप अपने बाएं हाथ की हथेली में देखिएगा। प्रिय दर्शकों, शुरू करते हैं। भ्रातृ भगिनी रेखा की परिभाषा क्या है? भ्रातृ भगिनी रेखा हथेली में कौन से स्थान पर होती हैं?
किस रेखा को हम भ्रातृभगिनी रेखा यानी भाई बहन की रेखा कहते हैं, सामुद्रिक शास्त्र में इसका किस प्रकार से वर्णन है, आइए समझते हैं। प्रिय दर्शकों, जो हथेली में शुक्र का क्षेत्र है, शुक्र का पर्वत है, उस पर्वत को देखना है। तो शुक्र का पर्वत कौन सा है? अंगूठे के मूल भाग में जो ये वाला क्षेत्र होता है, ये शुक्र पर्वत है, शुक्र का क्षेत्र है। तो इसी शुक्र के क्षेत्र पर, शुक्र पर्वत पर, यानी अंगूठा के मूल भाग में जो शुक्र का पर्वत है, इसी पर्वत पर भ्रातृभगिनी रेखा, भाई बहन की रेखा होती है। ये रेखा शुक्र पर्वत से निकलती है और मंगल क्षेत्र की ओर जाती है। प्रिय दर्शकों, अब हथेली में मंगल का दो स्थान है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। और ये शुक्र पर्वत से रेखा निकलती है जो भाई बहन की रेखा होती है। तो यहाँ से ये रेखा मंगल क्षेत्र की ओर इस प्रकार से जाती हुई दिखाई पड़ेगी। जो रेखा शुक्र क्षेत्र से मंगल की ओर जा रही हो, ये यहाँ जो क्षेत्र होता है ये मंगल का क्षेत्र होता है और ये जो क्षेत्र है ये शुक्र का क्षेत्र है। तो शुक्र के क्षेत्र से जो रेखा मंगल क्षेत्र की ओर जाती हुई दिखाई पड़े तो आप समझ जाइए कि यह रेखा भ्रातृभगिनी रेखा है, भाई या बहन की रेखा है। अब मैं आगे आपको बताऊंगा कि आप इसमें कैसे समझेंगे कि कौन सी रेखा भाई द्योतक है, यानी भाई के लिए द्योतक है, उस रेखा को हम भाई की संख्या में जोड़ेंगे, और कौन सी रेखा बहन के लिए द्योतक है, उस रेखा को हम बहन की संख्या में जोड़ेंगे। उसको आगे समझेंगे, लेकिन आपको सबसे पहले यह ध्यान रखना है कि जो रेखा शुक्र पर्वत से मंगल क्षेत्र की ओर जाती हुई दिखाई पड़े, वो एक हो, दो हो, तीन हो, जितनी संख्या की रेखा हो, जितनी संख्या हो उन रेखाओं की, उनको आपको गिन लेना है। प्रिय दर्शकों, आपको ध्यान रहे कि ये रेखा मंगल क्षेत्र की ओर ही जाती हुई होनी चाहिए, दूसरा नहीं। इसके बाद इस शुक्र पर्वत पर ये जितनी रेखाएं होंगी उतने ही भाई बहन उस जातक के होते हैं, यह समझ लेना है। ये रेखा जितनी ही गहरी, स्पष्ट और निर्दोष हो, यानी यहाँ से जो रेखा मंगल क्षेत्र पर जा रही है, यह रेखा जितनी गहरी हो, स्पष्ट हो, निर्दोष हो, यानी टूटी फूटी हुई नहीं होनी चाहिए, जितनी स्पष्ट होगी तो आप यह समझिए कि उस व्यक्ति के भाई बहन उतने ही स्वास्थ्य की दृष्टि से अनुकूल होंगे। और यदि यह रेखा आपको कमजोर दिखाई पड़े, कहीं से टूटी फूटी हुई दिखाई पड़े, यानी रुक रुक कर आगे बढ़ी हुई है या कहीं से टूटी हुई दिखाई पड़े, तो आप समझ जाइए कि उसके भाई बहनों का स्वास्थ्य भी कमजोर होता है। स्वास्थ्य के दृष्टि से ये रेखा उत्तम नहीं मानी गई है जो रेखा टूटी फूटी हुई हो, कमजोर हो। अब प्रिय दर्शकों, आप यह समझें कि कौन सी रेखा भाई के लिए है और कौन सी रेखा बहन के लिए। इन दोनों रेखाओं में विभाजन बड़ा सरल है। जितनी रेखाएं हो, एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, जितनी भी रेखाएं हो, आप अपनी हथेली में देखिए, उन रेखाओं में से जो रेखा गहरी और चौड़ी हो, मोटी हो, वे भाई की सूचक होती हैं। फिर से सुनिए, जो रेखा मोटी हो, गहरी हो, चौड़ी हो, वे भाई की सूचक होती हैं। देखिए, अब मान लीजिए कोई रेखा इस प्रकार से यहाँ एक मोटी रेखा हो गई, तो इस प्रकार की रेखा जो मोटी हो, स्पष्ट हो और गहरी हो, वे भाई की सूचक होती हैं। और जो रेखा पतली हो वह बहन की संख्या बताती है। अब यहाँ एक पतली रेखा खींच लीजिए। इस प्रकार की यदि रेखा आपको दिखाई पड़े तो जो मोटी रेखा होगी, जो चौड़ी रेखा होगी, जो गहरी रेखा होगी, वो रेखा भाई की सूचक होती है। और जो रेखा पतली हो वह बहन की सूचक होती है, यानी वह बहन की संख्या बताती है। तो जितनी रेखाएं आपको इस शुक्र पर्वत पर ज्ञात हो, मंगल क्षेत्र की ओर जाती हुई, उन रेखाओं में से जितनी रेखाएं मोटी होंगी, चौड़ी होंगी, स्पष्ट होंगी, वो रेखा भाई की संख्या को बताएगी। और जितनी रेखाएं पतली होंगी उन रेखाओं से हमें बहन की संख्या ज्ञात कर लेनी है। प्रिय दर्शकों, अब जितनी रेखाएं हैं उस प्रकार से, यानी मोटी रेखाएं जितनी हैं उन संख्या को गिन लीजिए, जितनी पतली रेखाएं हैं उस संख्या को गिन लीजिए, और उतने ही भाई बहन होते हैं। और मोटी और पतली दोनों ही रेखाओं को जोड़कर जितनी रेखाएं हैं उस जातक के उतने ही भाई बहन होते हैं। प्रिय दर्शकों, यदि ये रेखा जो भ्रातृ-भगिनी रेखा है, जो शुक्र से मंगल क्षेत्र की ओर जा रही है, यह रेखा मार्ग में ही टूटी हुई हो या छिन्न भिन्न हो, तो आप क्या समझेंगे? तो जैसा कि मैंने कहा, यदि टूटी फूटी हुई रेखा ये आगे बढ़ जाती है मंगल क्षेत्र तक, तो आप यह समझिए कि उसके भाई या उसकी बहन, यदि ये मोटी रेखाएं हैं तो उसके भाई, और यदि यह पतली रेखा है तो उसके बहन की स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी होगी, स्वास्थ्य उत्तम नहीं होगा। लेकिन यदि ये रेखा टूटी फूटी होकर मंगल क्षेत्र तक पहुंचे ही न, बीच में ही रुक जाए, मंगल क्षेत्र की ओर न जाकर यहाँ से स्टार्ट हुई और थोड़ी ही दूर पर जाकर वह रुक गई, वहाँ से आगे ही नहीं बढ़ी, तो ऐसा समझ लेना चाहिए कि उस भाई या बहन की मृत्यु उसके जीवन काल में हो सकती है या उसे मृत्यु तुल्य कष्ट प्राप्त होंगे। फिर से सुनिए, यदि रेखा मार्ग में ही टूटी हुई दिखाई पड़े, छिन्न भिन्न हुई दिखाई पड़े और मंगल क्षेत्र की ओर न जाकर बीच में ही रुक जाए, तो उस भाई या बहन की मृत्यु उसके जीवन काल में, जातक के जीवन काल में समझनी चाहिए या मृत्यु तुल्य कष्ट समझनी चाहिए। प्रिय दर्शकों, और जिन जातकों के हथेली में भ्रातृभगिनी रेखा ही न हो तो स्पष्ट है कि उस व्यक्ति के कोई भाई अथवा बहन नहीं होता है। तो प्रिय दर्शकों, आप भी अपने हथेली में देखिए और आपको ध्यान रखना है कि यदि आप पुरुष हैं तो अपने दाहिने हाथ की हथेली में देखिएगा और यदि आप महिला हैं तो अपनी बाईं हाथ की हथेली में देखिएगा। शुक्र पर्वत पर आपको देखना है। शुक्र पर्वत पर शुक्र क्षेत्र से निकलकर रेखा मंगल क्षेत्र की ओर जाती हुई दिखाई पड़नी चाहिए और वह रेखा कितनी है, रेखा की जितनी संख्या होगी उतने ही भाई बहन जीवन में होते हैं। और मैंने बता दिया कि भाई और बहन में विभाजन किस प्रकार से करिएगा रेखाओं को देखकर, तो जो मोटी रेखाएं होंगी, जो गहरी रेखाएं होंगी, जो चौड़ी रेखाएं होंगी, वो भाई सूचक है, भाई की सूचक है। और जो रेखाएं पतली होंगी वो सभी रेखाएं बहन की संख्या को बताती है। और प्रिय दर्शकों, रेखा की स्थिति के अनुसार भ्रातृभगिनी रेखा के किस प्रकार की स्थिति है, रेखा निर्दोष है, गहरी है, स्पष्ट है, तो भाई बहन के जीवन में सुख और स्वास्थ्य लाभ उत्तम कहा जाएगा। और यदि कमजोर है, टूटी फूटी हुई दिखाई पड़े रेखा, तो स्वास्थ्य के दृष्टि से उत्तम नहीं माना जाता है। तो आप सभी भी अपनी हथेली को देखकर यह ज्ञात कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। आपसे पुनः फिर मुलाकात होगी एक नवीन विषय के साथ। तब तक के लिए अनुमति चाहता हूँ। नमस्कार।